Hello everyone, so guys मैं आप सबके सामने हाजिर हूं एक नए टॉपिक के साथ और आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है grand slam 2023। Grand slam जो एक साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं और ये टेनिस खेल के साथ में जुड़े हुए हैं। तो एक एक करके हम सारे ग्रैंड स्लैम जो हैं वो आज पढ़ने वाले हैं, यानी कि चार जो आपके ऑस्ट्रेलियन ओपन, विंबलडन, फ्रेंच और यूएस ओपन। तो किस किस ने जीता और यहाँ से जुड़े हुए जो जो क्वेश्चंस एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से बन सकते हैं वो सारे इस वीडियो में कवर किए जाएंगे। तो क्वेश्चंस पे जाने से पहले थोड़ा सा हम बैकग्राउंड में जाते हैं पहले, यानी कि पहले देखते हैं कि इनकी शुरुआत कब से होती है। जैसे कि सबसे पुराना जो ग्रैंड स्लैम है वो है विंबलडन ओपन। इसे ओल्डेस्ट ग्रैंड स्लैम कहा जाता है। ये ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है। इसकी शुरुआत होती है 1877 से। ये 1877 से शुरू हुआ था। उसके बाद सेकेंड वाला फिर यूएस ओपन की शुरुआत हुई। ये हार्ड कोर्ट पर खेला जाता है। 1881 से इसकी शुरुआत होती है। फ्रेंच ओपन जो कि क्ले कोर्ट पर खेला जाता है, 1891 से इसकी शुरुआत होती है। और सबसे न्यूएस्ट ग्रैंड स्लैम होता है हमारा ऑस्ट्रेलियन ओपन जो कि हार्ड कोर्ट पे खेला जाता है और इसकी शुरुआत होती है 1905 से। तो ये तो बात हो गई कि कब इनको शुरू किया गया, कौन सा किस कोर्ट पे खेला जाता है, यहाँ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन आपकी एग्जाम में बनते हैं। अब एक नज़र मारते हैं कि इस साल वाले जो ग्रैंड स्लैम है वो किसने जीते हैं। अब देखो, जब हम मेंस कैटेगरी की बात करेंगे तो सबसे अच्छी बात यह है कि एक है नोवाक जोकोविच, जिन्होंने आप सबका भला कर दिया है। कैसे कि तीन ग्रैंड स्लैम इन्होंने जीत लिए हैं, तो आपको ज़्यादा नाम याद रखने की ज़रूरत ही नहीं है। बस एक विंबलडन ओपन याद रखना है। विंबलडन ओपन जो कार्लोस अल्कराज ने जीता है, इसको भी मैं ट्रिक से याद करा देती हूँ। देखो विंबलडन, विंबलडन की हमारी ट्रिक कुछ इस तरीके से रहेगी। विंबलडन को कर दो स्टार्टिंग में विन, विम है आप इसको विन कर दो। जीतने के लिए क्या करना पड़ता है, जीतने के लिए मेहनत करनी पड़ती है। कार्लोस, स्टार्टिंग में कार्लोस आया है कर लो, तो ये स्टार्टिंग में प्रोनाउंस कर रहा है कुछ इस तरीके से, कर लो, ठीक है। यानी कि विन मतलब जीतने के लिए मेहनत करनी होगी। तो ये मैंने आपको ट्रिक से याद करा दिया। बाकी तीन जो बच गए हैं, तीनों जितने हैं जीते हैं किसने, नोवाक जोकोविच ने। अच्छा, तो कार्लोस अल्कराज ये स्पेन से बिलोंग करते हैं। हो सकता है देश भी पूछ लिया जाए। नोवाक जोकोविच जो है ये सर्बिया के खिलाड़ी हैं।
ये भी ध्यान रखिएगा। चलो अब वुमेन्स कैटेगरी की बात कर लेते हैं। वुमेन्स कैटेगरी में मार्गरेटा जो है इन्होंने जीता है, ठीक है। तो मार्गरेटा ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? ये बिलोंग करती हैं चेक रिपब्लिक से। नेक्स्ट यूएस ओपन जीता है कोको गॉफ ने जीता है, ये यूएसए से बिलोंग करती हैं। उसके बाद है आपका फ्रेंच ओपन जो इगा स्वाइटेक ने जीता है, ये पोलैंड से बिलोंग करती हैं, ठीक है। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करेंगे, आर्यना सबालेंका ने इसको जीत लिया है और ये बेलारूस के खिलाड़ी हैं, ठीक है। अब इनको याद करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा होगा आप लोगों को, तो मैं लेकर चलती हूँ क्विज फॉर्मेट के क्वेश्चंस की तरफ, ताकि आप लोगों को दिमाग में चीज़ें एकदम आसानी से फिट हो जाएं, ठीक है। तो सवाल लगाते हैं, बताइए ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 के पुरुष एकल यानी कि मेंस कैटेगरी में इसे किसने जीता है? मेंस कैटेगरी में किसने जीता है? तो आपसे पूछा जा रहा है सिर्फ मेंस कैटेगरी में इसे किसने जीता। मैंने आपको बताया था कि जो विंबलडन ओपन है उसको छोड़कर तीनों ग्रैंड स्लैम जीते हैं नोवाक जोकोविच ने, ठीक है। तो यानी कि हमारा आंसर हो जाएगा सीधा सा ऑप्शन नंबर सी, ओके। उसके बाद आते हैं यूएस ओपन टेनिस टूर्नामेंट 2023 का जो वुमेन्स वाला टाइटल हुआ था, कौन सा वुमेन्स वाला टाइटल, ये आपसे पूछा जा रहा है किसने जीता। तो ये किसने जीता? कोको गॉफ ने जीता है, ये हमने अभी देखा। Option number B is your answer, okay. Wimbledon Open tennis tournament का पूछा जा रहा है कि ये जो खेल है वो किस कोर्ट पे खेला जाता है, तो ये ग्रास कोर्ट पर खेला जाता है। ऑप्शन ए होना चाहिए करेक्ट आंसर, ठीक है। उसके बाद चलते हैं ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस टूर्नामेंट के जो वुमेन्स टाइटल है ये किसने जीता। ऑस्ट्रेलियन ओपन की बात करेंगे तो ऑस्ट्रेलियन ओपन वाला जो है यानी कि न्यूएस्ट वाला ग्रैंड स्लैम जो आर्यना सबालेंका ने जीता, ये बेलारूस से बिलोंग करती हैं, यानी ऑप्शन ए होगा आपका करेक्ट आंसर। देखो चीजें याद हो रही होंगी आपको अभी। नेक्स्ट आते हैं कार्लोस अल्कराज किस देश से संबंधित है, तो मैंने आपको बताया ये स्पेन से बिलोंग करते हैं, यानी ऑप्शन सी होना चाहिए हमारा करेक्ट आंसर। उसके बाद चलते हैं किस खिलाड़ी के नाम सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट है। This is important question. अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि सबसे ज्यादा जो ग्रैंड स्लैम है वो किसने जीते हैं, तो मैं पूरी लिस्ट आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ। देखो सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम पूछा जाएगा तो आप सिंपल आंसर करेंगे नोवाक जोकोविच ने जीता है, ठीक है।
अगर पूछ लिया जाए, ये मैंने आपको बता दिया ऑस्ट्रेलियन ओपन नोवाक जोकोविच ये कितनी बार जीत चुके हैं, टेन टाइम्स जीत चुके हैं। फ्रेंच ओपन जो है ये सबसे ज़्यादा बार राफेल नडाल ने जीता है, फोर्टीन टाइम्स। विंबलडन ओपन सबसे ज़्यादा बार रोजर फेडरर ने जीता है, ये आठ बार जीत चुके हैं। उसके बाद यूएस ओपन सबसे ज़्यादा बिल टिल्डेन ने जीता है, ये सेवन टाइम्स जीत चुके हैं। तो ये जो चार चीज़ें हैं, ये जो चार नाम हैं वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपसे कोई भी ग्रैंड स्लैम दे दिया जाएगा सबसे ज़्यादा बार किसने जीता है, तो ये चार नाम आपको याद रखने। इस बार के लिए सबसे इंपॉर्टेंट नाम होना तो चाहिए नोवाक जोकोविच का, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन एक थोड़ा सा कॉमन हो जाएगा क्योंकि इसी साल का है, एक करंट अफेयर का क्वेश्चन है, तो मोस्टली बच्चे इसको याद करके जाएंगे। इसलिए क्वेश्चन अगर टफ करना होगा तो एग्जामिनर बाकी तीन में से पूछेगा। आजकल सवाल सवाल उतने आसान नहीं बनते हैं, ध्यान रखिएगा, खासकर इंजीनियरिंग के जो पेपर्स होते हैं। तो इसमें क्या करना है आपको, बाकी तीन जो हैं वो अच्छे से याद करके जाने हैं। नेक्स्ट, मार्केटा वोंड्रोसोवा ने इस साल किस ग्रैंड स्लैम टेनिस टूर्नामेंट के वुमेन्स टाइटल का खिताब जीत लिया है? मार्केटा ने जीता है यूएस ओपन, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा हमारा, दैट इज ऑप्शन, सॉरी कौन सा है, मार्केटा, इसने उन्होंने विंबलडन ओपन जीता है, ऑप्शन नंबर डी होगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट, ग्रैंड स्लैम ग्रैंड स्लैम के आयोजन क्रम के हिसाब से कौन सा क्रम सही है? आपसे पूछा जा रहा है कि सबसे पहले किसका आयोजन किया जाता है और सबसे बाद में किसका आयोजन किया जाता है। तो भाई सबसे पहले जो होता है वो ऑस्ट्रेलियन ओपन होता है, उसके बाद फ्रेंच ओपन, फिर विंबलडन और फिर लास्ट में होता है यूएस ओपन, ठीक है। तो इस तरीके से आपको याद रखना है, Australian, French, Wimbledon, then US Open का आयोजन किया जाता है। वैसे तो ये सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम है, लेकिन ऐसे नहीं होता है, सबसे पहले न्यूएस्ट जो हुआ था उसका आयोजन होता है साल में, इस तरीके से चारों का आयोजन किया जाता है। Iga Swiatek has won which Grand Slam tennis tournament of 2023? Iga Swiatek जो कि पोलैंड से बिलोंग करती हैं, इन्होंने जीता है कौन सा? फ्रेंच ओपन। इन्होंने जीता है फ्रेंच ओपन 2023। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलियन ओपन की शुरुआत कब से हुई? तो ये मैंने आपको बताया, सबसे न्यूएस्ट ग्रैंड स्लैम 1905 से इसकी शुरुआत होती है। नेक्स्ट, तो यूएस ओपन ग्रैंड स्लैम 2023 वाला मेंस टाइटल जो है ये किसने जीत लिया है? तो ये किसने जीता है? तो ये हमने देखा नोवाक जोकोविच ने जीता है, ऑप्शन नंबर ए होगा करेक्ट आंसर, ठीक है।
कोको गॉफ ने यूएस ओपन 2023 जीत लिया है और ये कौन सी कंट्री से बिलोंग करती हैं? तो कोको गॉफ की बात करते हैं, ये कहाँ से बिलोंग करती हैं ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे जो correct answer that is America, America से बिलोंग करती हैं। Option number A is your answer. Who was the first Indian to win a Grand Slam? पहले भारतीय कौन थे जिन्होंने ग्रैंड स्लैम जीता? तो your answer is Mahesh Bhupathi. ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है जो कि एग्जाम के अंदर पहले भी पूछा जा चुका है कई बार, ठीक है। So guys these are the questions जो आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट थे। मैंने सारे क्वेश्चंस आप लोगों को इस वीडियो में कवर करा दिए हैं। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को सेशन हेल्पफुल लगा होगा और एक उम्मीद ये भी करती हूँ कि आप लोग इसको अच्छे से एक जगह पे नोट कर लीजिएगा। वैसे मैं पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करा दूंगी, बट स्टिल बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं है, आपको सिर्फ चार ही ग्रैंड स्लैम है जो लिखनी है। आप अगर अपनी हैंडराइटिंग में एक पेपर पे लिखोगे तो सिर्फ आपको पाँच मिनट लगेंगे उसमें, और ये जो पेपर रहेगा वो बहुत आपका you know exam time पे रिविज़न में एक जगह पे सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। सो, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, और नेक्स्ट टॉपिक कौन सा आप चाहते हैं, किस टॉपिक के ऊपर मैं नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँ, ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। जितने भी न्यू स्टूडेंट्स हैं जो चैनल पर पहली बार आए तो वो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, सो that कि मेरी आगे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और मैं इसी तरह से नए नए टॉपिक्स पे वीडियोस आपके लिए लाती रहूं। So thank you so much, have a good day, take care and bye bye.